हाय एवरीवन, मैं namu Malik आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी इस छोटी सी और प्यारी सी क्लास में, जिसमें आज हम जानने वाले हैं sports इवेंट बच्चा जो 2023 में हुए हैं, उनके विजेता कौन रहे हैं, वो इवेंट कहां पर या किस कंट्री के द्वारा होस्ट किए गए हैं और उनके उप विजेता कौन रहे हैं। क्योंकि आपसे हर एक एग्जाम में यहां से दो सवाल बनेंगे ही बनेंगे, तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और सबसे पहले सवाल पे यहाँ पर बढ़ते हैं। पहला सवाल आपका क्या है? फीफा महिला विश्व कप, ठीक है। तो पहला ही सवाल वीमेन, वीमेन पावर से है। फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब जो है वो किसने जीता है? तो बच्चा ये जो खिताब है ये आपका स्पेन ने जीता है, ध्यान रखेंगे। इसमें हारा कौन है? तो इंग्लैंड जो है वो हारा है। ये कहां पर हुआ है? ये अपने ओशिनिया यानी कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के द्वारा होस्ट किया गया था। अगला सवाल, फुटबॉल टूर्नामेंट डूरेंट कप जो है वो बच्चा किसके द्वारा आपका जीता गया है? तो जो डूरेंट कप है वो आपका, अ, मोहन बागान फैन क्लब, ठीक है बच्चा, ठीक है, ये एफसी लिख लेना यहाँ पर, इनके द्वारा ये फुटबॉल क्लब, सॉरी मैंने फैन क्लब बोल दिया है, फुटबॉल क्लब के द्वारा ये जीता गया। इसमें हारा कौन है? इसमें ईस्ट बंगाल को हराया गया और कहां पर हुआ है बच्चा? ये भारत में ही हुआ है। वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 की पदक तालिका में भारत का स्थान जो है वो क्या है? ठीक है, आ, किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो उसमें भी देखेंगे बच्चा जो शीर्ष स्थान है यानी कि जो नंबर वन कंट्री रही है वो अमेरिका रही है। सबसे पहले तो यहाँ पर ये ध्यान रखना, इन्होंने 12 गोल्ड, 8 सिल्वर और 9 ब्रॉन्ज जीते हैं। उसके अलावा ये जो सबसे ज्यादा चर्चा के लिए हमसे जो सवाल पूछेंगे वो ये पूछेंगे कि भारत का वो पहला एथलीट कौन सा बन गया जिसमें वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में गोल्ड लेकर आया है और हमें एक ही गोल्ड मिला है बच्चा, ध्यान रखेंगे। तो भारत की तरफ से नीरज चो-, चोपड़ा ने, और जो हमारा स्थान रहा है वो हमारा 18वां रहा है। Tennis tournament US open, US open हो, फ्रेंच ओपन हो, ऑस्ट्रेलियन ओपन हो, ये तीनों बच्चा मेंस कैटेगरी में जीते हैं अपने किसने? नोवाक जोकोविच ने। ये आपके सर्बिया के खिलाड़ी है, ध्यान रखना, अगर बाय चांस इनसे पूछ ले, कई बार पूछ लेते हैं, सर्बिया के खिलाड़ी है, ये इनका 24वां टाइटल था और इसी के साथ इन्होंने रिकॉर्ड बना दिया है। अगर हम वुमेन की बात करें तो बच्चा 19 साल की अमेरिका की ही कोको गॉफ जो है वो आपका ऑस्ट्रेलियन सॉरी यूएस ओपन जो है अभी जीती है। यहां पर ये चीज ध्यान रखना, एक मैंने नाम नहीं लिया, दैट इज विंबलडन ओपन, ठीक है, तो वो जीता है कार्लोस ने, जो आगे आपका सवाल यहां पर रहेगा। Khelo India university game, university game है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम जो है ये पदक तालिका में कौन सा आपका यूनिवर्सिटी नंबर 1 पे रह-, रहा है? तो पंजाब यूनिवर्सिटी, 26 गोल्ड है, 17 सिल्वर है, 26 ब्रॉन्ज है। इसका जो शुभंकर है बच्चा वो आपका जीतू रहा है। अगला सवाल, Laureus sportsman of the year 2023 का जो पुरस्कार है वो आपका किसको मिला है? बेस्ट फुटबॉलर का बच्चा, तो ये आपका मेसी को मिला है। किसको मिला है? मेसी को मिला है। अर्जेंटीना के ये खिलाड़ी है, ध्यान रखना। और इन्हीं की कैप्टनसी में, टिंग लिख दिया मैंने, टीना लिख लेना इसको, इन्हीं की कैप्टनसी में आपका जो फीफा 2022 का वर्ल्ड कप है वो अर्जेंटीना जो है वो जीता है।
रिकॉर्ड पांचवी बार फीफा क्लब वर्ल्ड कप जो 2023 का खिताब वो किसने जीता है? तो लगातार पांचवी बार बच्चा रियल मैड्रिड ने जीता है। कहां पर ये हुआ है? ये आपका मोरक्को में हुआ जा, हुआ था, जहां पर अभी हाल ही में बच्चा भूकंप भी आया है। अगला, लगातार तीसरी बार आईसीसी महिला टी ट्वेंटी, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। किसको हरा के जीता है? साउथ अफ्रीका को हराकर जीता है। ये इवेंट कहां पर हुआ था? तो आप कहेंगे मैम ये साउथ अफ्रीका में ही हुआ था। ये सवाल पूछा जा चुका है दो तीन बार। फुटबॉल टूर्नामेंट में संतोष ट्रॉफी जो है उसका खिताब किसने जीता है? तो संतोष ट्रॉफी बच्चा कर्नाटक ने बहुत सालों के बाद हारा। कौन है इसमें? मेघालय हारा है। हुआ कहां पर है ये? सऊदी अरबिया में हुआ है। टेनिस टूर्नामेंट फ्रेंच ओपन 2023 का खिताब किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने जीता है। और अगर हम बात करें बच्चा विमेन कैटेगरी में, तो विमेन कैटेगरी ने में जीता है बच्चा ईगा ने, ठीक है, ईगा स्वास्तिक ने आपका जीता है। अगला, एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का, कबड्डी में हमको कोई हरा नहीं सकता है ना। एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? ये भारत ने जीता है। इसमें हारा कौन है? तो बच्चा ईरान हारा है। ये इवेंट कहां पर हुआ था? ये इवेंट दक्षिण कोरिया में हुआ था। अपने अच्छे से रिवाइज करते जाना और देखना कि किसी सवाल का गलत आप जवाब जो है वो गलत ना दे। 2023 में टाटा आईपीएल का खिताब बच्चा पांचवा खिताब ये इनका हो गया है। सी एस के ये टीम है, यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स है। इसमें हारा जो है वो बच्चा आपका गुजरात टाइटन हारा है, है ना। हारा कौन है? गुजरात टाइटन हारा है। सबसे ज्यादा रन शुभमन शुभमन गिल, एमटीएस ने सवाल पूछा था। आपका जो पर्पल कैप है वो मोहम्मद आपका शामी को मिली है। पहला आईसीसी अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप आपका भारत ने इतिहास रच दिया था आपके साल के शुरू में ही। हारा कौन है? इंग्लैंड हारा है। और कहां पर हुआ था बच्चा? South Africa. पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम में 2023 की पदक तालिका में नंबर वन स्थान किसका रहा है? तो बच्चा ये महाराष्ट्र का रहा है। एक सौ इकसठ टोटल इनके मेडल है। ये कहां पर हुआ है? भोपाल में हुआ है। इसका जो मस्कट है, क्योंकि पूछा जाता है, वो आशा और मोगली रहे हैं। शतरंज विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो बच्चा कई बार क्या होता है ना कि दूसरे की जीत से ज्यादा ना आपके हार के चर्चे होते हैं, है ना, क्योंकि वो हार हार नहीं होती। एक्चुअली आप इतना अच्छा खेले होते हुए कि लोग समझते हैं कि हारा नहीं है, ये तो असली विनर है, ठीक है, क्योंकि मेडल से कुछ नहीं होता, कहते हैं ना। तो यही इस बार हुआ है। शतरंज का जो खिताब जीता है वो मैग्नस कार्लसन ने जीता है, लेकिन बच्चा जो सबसे ज्यादा चर्चा में रहे हैं वो रमेश बाबू प्रज्ञानंद रहे हैं, है ना। तो आपके उपविजेता रहे हैं रमेश बाबू प्रज्ञानंद। और ये कहां पर हुआ है? ये अजरबैजान की राजधानी बाकू में हुआ है। महिला प्रीमियम लीग 2023, प्रीमियर लीग 2023 डब्ल्यूपीएल बच्चा किसने जीता है? ये पहला था और पहला ही खिताब मुंबई इंडियंस ने। और मेंस कैटेगरी में बच्चा मुंबई इंडियंस के पास आपके पांच खिताब है, ठीक है। अगला, F I H यानी कि पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? जर्मनी ने जीता है। किसको हराकर? बेल्जियम को हराकर। इससे पिछले वाला आपका बेल्जियम ने जीता था। Formula one race Italian Grand Prix, बच्चा इटालियन ग्रैंड प्रिक्स हो, ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स हो, ये सारी जो आपकी फॉर्मूला वन रेस है दो को छोड़कर ये सारी आपकी किसने जीती है? मैक्स वेस्टपेन ने, ठीक है। आपके लिए एक सवाल बताती हूँ मैं, मैंने कहा ना कि बारह में तो सारी जीती है इन्होंने, सिर्फ दो को छोड़कर, तो वो दो कौन सी है जो इन्होंने नहीं जीती है और किसने वो जीती है, ये आप कमेंट करेंगे। आ, पुरुष हॉकी फाइव एस एशिया कप 2023 का खिताब जो किसने जीता है? पुरुष हॉकी फाइव एस एशिया कप का खिताब बचा हुआ आपका इंडिया ने जीता है। इसमें हारा कौन है? पाकिस्तान हारा है। विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय आपके कौन बन गए हैं? The golden boy Neeraj Chopra बन गए हैं। पहली महिला कबड्डी लीग 2023, पहली महिला कबड्डी लीग, जैसे आपका पुरुष कबड्डी लीग भी आया करती थी ना, पहली महिला कबड्डी लीग 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो बच्चा उमा आपका कोलकाता ने ये जीता है, है ना, उमा कोलकाता ने खिताब जीता है। इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप 2023 विश्व के नंबर तीन आपके सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर अपने सुनील छेत्री और उनकी टीम यानी कि आपका भारतीय टीम ने जीता है। तिरपनवे I S S F world championship 2023 में पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा है? तो बच्चा इंडिया की जो रैंक रही है वो थर्ड रही है। इंडिया के पास टोटल आपके 14 आपके मेडल आए हैं जिसमें से छह गोल्ड रहे हैं। पहले नंबर पर आपका क्या रहा है? चाइना रहा है और ये कहां पर हुआ है? ये बाकू में हुआ है। क्रिकेट टूर्नामेंट रणजी ट्रॉफी आपका किसको खिताब मिला है इस बार? सौराष्ट्र को ही खिताब मिला है। Football tournament English Premier League 2023 जो है उसका खिताब किसने जीता है? मैनचेस्टर यूनाइटेड ने जीता है बच्चा। आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप, ठीक है, आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 की पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश रहा है? बच्चा चार मेडल चार गोल्ड के साथ अपना भारत जो है नंबर वन पर है। कहां पर हुआ था? नई दिल्ली में ये इवेंट हुआ था। F I S U world university games, ठीक है, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की पदक तालिका में भारत का जो स्थान रहा है बच्चा वो सातवें नंबर पर रहा है। थोड़ा सा निराशाजनक अपना ये पदक रहा है। इसमें आपका जो है छब्बीस मेडल भारत को टोटल मिले हैं। नंबर वन पर आपका चाइना रहा है जिसमें जिसने 178 पदक जीते हैं। भारत के तिरासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर आपके कौन बने हैं? तो बच्चा ये महाराष्ट्र के आदित्य सामंत है जो कि भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। डब्ल्यू एस एफ स्क्वैश विश्व कप 2023 का, ठीक है, खिताब जो है वो किसने जीता है? तो ये खिताब बच्चा आपका किसने जीता है? इजिप्ट ने जीता है, मिस्र ने जीता है, जो कि आपका कायरो राजधानी है। किसके किनारे है? नील नदी के किनारे है। इसमें हारा कौन है? मलेशिया हारा। और ये कहां पर हुआ था? तमिलनाडु में हुआ था, चेन्नई में हुआ था। डायमंड लीग, ठीक है, दोहा की ये बात हो रही है बच्चा, दोहा डायमंड लीग 2023 का खिताब किसने जीता है? जितनी भी डायमंड लीग्स हुई है ना, एक्चुअली सब पे आंख बंद करके नीरज चोपड़ा का नाम लगा देना है ना। तो आपका बच्चा क्या हो जाएगा यहाँ पर, दोहा में ये हुआ था, अठासी पॉइंट छह सात आपकी मीटर की इनकी थ्रो थी जिसे जीते हैं। Football tournament F I फीफा विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो ये खिताब जो है ये अर्जेंटीना ने जीता है। ये आपका कतर यानी कि दोहा में हुआ था। उसके अलावा हारने की अगर बात करें तो आपका फ्रांस जो है हारा है। गोल्डन बूट की बात करें, सबसे ज्यादा गोल के साथ एम्बापे फ्रांस के खिलाड़ी है। गोल्डन बॉल की बात करें, ठीक है, गोल्डन बॉल की बात करें तो वो आपकी मेसी को मिली है। आगे देखते हैं, tennis tournament, tennis tournament Australian Open 2023 grand slam में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो आपका कौन हो जाएगा बच्चा? नोवाक जोकोविच। अभी बताया है, खाली विंबलडन जो है कार्लोस ने जीता है, बाकी सारे इन्होंने जीते हैं इस बार के। और विमेन की बात करें तो एरिका सैडलिंका, ठीक है, एरिका सैडलिंका जो है वो आपकी विनर रही है। Football tournament S A F F championship 2023 का खिताब किसने जीता है? तो बच्चा इसमें इंडिया जीता है अपना, और हारा कौन है? तो कुवैत जो है वो आपका हारा है। आगे देखते हैं, आगे आपका विशेष ओलंपिक विश्व ग्रीष्मकालीन खेल 2023 भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? ये मैंने आपके लिए होमवर्क एक सवाल छोड़ा है, इसको बच्चा जरूर आप मुझे बताना कि इसका सही जवाब क्या होगा। दो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछे हैं। टेनिस टूर्नामेंट विंबलडन ओपन 2023 पुरुष एकल में किसने खिताब जीता है? तो कार्लोस अल्काराज़ ने जीता है। फीफा अंडर 20 विश्व कप, फीफा अंडर 20 विश्व कप जो है बच्चा वो किसने खिताब जीता है? उरुग्वे ने जीता है। दक्षिण अमेरिका में ये एक देश है, ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा हारा कौन है? तो इटली हारा है। कहां पर हुआ है बच्चा? अर्जेंटीना में, यानी कि दक्षिण अमेरिका कॉन्टिनेंट में ही हुआ है। एफआईएच पुरुष हॉकी प्रो लीग 2023 का खिताब जो है वो किसने जीता है? नीदरलैंड ने ये खिताब जीता है। एशियन एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 की पदक तालिका में भारत का जो स्थान रहा है वो क्या रहा है? इंडिया की थर्ड रैंक रही है। 27 टोटल अपने को मेडल मिले हैं, जिसमें से आपके 6 गोल्ड हैं। पहले नंबर की बात करें तो बच्चा जापान आपका पहले नंबर पर है। आईसीसी पुरुष test cricketer of the year का 2022 का अवार्ड किसको किसको मिला है? तो ये अवार्ड जो है वो आपका किसको मिला है? आपका बेन स्टोक्स को मिला है। आगे आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2021-23 का खिताब आपका किसने जीता है? तो टेस्ट चैंपियनशिप बच्चा आपका ऑस्ट्रेलिया ने जीती है, इंग्लैंड के ओवल ग्राउंड पे। बाई चांस पूछ लेना, इंग्लैंड के ओवल ग्राउंड पे ये आपका हुआ है, ठीक है, इंग्लैंड के ओवल ग्राउंड पर हुआ है। इसमें अगर हारने की बात करें तो बच्चा अपना जो भारत है वो इसमें हार गया है, है ना। चलो, ज्यूरिख डायमंड लीग 2023 भाला फेंक स्पर्धा में भारत का खिलाड़ी कौन है? ये ये आपके मैम नीरज चोपड़ा है, ठीक है, नीरज चोपड़ा है। और ये क्लास बच्चा आपकी यहीं पर खत्म। मोस्ट इंपोर्टेंट हमने यहाँ पर रखे हैं, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। और मेरी क्लास डेली होती है शाम को छह बजे SSC Wallah यूट्यूब चैनल पर, आप उसको भी जरूर देखिए बच्चा, क्योंकि जीएस के बहुत उम्दा से क्वेश्चन आपके लिए आते हैं और अब तो एसएससी जीडी स्पेशल चल रहा है। तो thank you so much everyone, बहुत बहुत प्यार आप सभी को and thank you so much इतना प्यार देने के लिए। ये दो बार रिवाइज कर लीजिएगा क्योंकि बच्चा बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका खेलों से सवाल जरूर पूछे जाएंगे और रिसेंट वाली जो हुई है उनसे जरूर पूछे जाएंगे। तो take care everyone, bye bye and just बस खुश रहिए।